O P G six nine YouTube channel के अंदर आपका स्वागत है। वीडियो को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। आज हमारा टॉपिक का विषय रहेगा वो रहेगा कृषि। कृषि भारत के अंदर किस प्रकार है इसके बारे में हम बात करेंगे। सर्वाधिक वर्षा जो प्राप्त होती है सबसे ज़्यादा ये पश्चिमी घाट है, यहाँ पर सर्वाधिक वर्षा होती है और ये पूर्वी घाट है, ठीक है। मध्यम वर्षा हरियाणा के अंदर होती है, यहाँ मध्यम वर्षा होती है आपके। और न्यूनतम वर्षा पंजाब के अंदर होती है यहाँ, ठीक है। हरियाणा थोड़ी इधर है, पंजाब इधर आपके न्यूनतम वर्षा होती है। तो ये होगी न्यूनतम और कम। और अपर्याप्त वर्षा अगर पूछी जाए तो लद्दाख के अंदर होती है अपर्याप्त वर्षा, अपर्याप्त वर्षा। इस प्रकार से अधिकतम, न्यूनतम और अपर्याप्त वर्षा अपने लद्दाख के अंदर होती है, लद्दाख, ठीक है। ये कृषि से संबंधित है मैटर। कुछ फसलें हैं उनके उत्पादक राज्य हैं, जैसे आपके गेहूं हैं। गेहूं सर्वाधिक आपके यूपी में होती है। कहाँ होती है? यूपी में, ठीक है। गेहूं हो गया। जवार, जवार आपके महाराष्ट्र में होता है, महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के अंदर ज्वार होता है, महाराष्ट्र आपके यहाँ है। अच्छा ठीक है। बाजरा आपके राजस्थान में होता है, बाजरा, बाजरा राजस्थान में होता है। और मक्का कर्नाटक के अंदर होता है, कर्नाटक यहाँ है, ठीक है, यहाँ कर्नाटक, यहाँ आपका होता है मक्का, मक्का कर्नाटक। इसके बाद चना की अगर हम बात करें, चना सबसे ज़्यादा एमपी के अंदर होता है। इसके बाद अरहर की बात करें, अरहर आपके महाराष्ट्र में होता है, महाराष्ट्र, इसके अंदर अरहर सबसे ज़्यादा होता है। मूंगफली गुजरात में होती है, मूंगफली गुजरात, मूंगफली गुजरात में ही है, ये गुजरात है, यहाँ मूंगफली होती है सबसे ज़्यादा। सरसों और तोरिया राजस्थान के अंदर बाजरा, सरसों, तोरिया, ये आपके राजस्थान के अंदर होते हैं। आगे मैं बात करूं कपास की, कपास आपके होता है पंजाब में। पंजाब कहाँ है? पंजाब यहाँ है, ठीक है, इधर पंजाब है, पंजाब में कपास हो गया। जूट यहाँ लिख देता हूँ, जूट आपके पश्चिम बंगाल के अंदर होता है, ये पश्चिम बंगाल है, यहाँ जूट होता है सबसे ज़्यादा, पी भी लिख रहा हूँ समझ जाना, पश्चिम बंगाल। गन्ना महाराष्ट्र में होता है, अरहर के साथ गन्ना भी होता है, महाराष्ट्र के अंदर सर्वाधिक गन्ना होता है। गन्ना की जो अपने मिलें हैं चीनी बनाने वाली, वो भी महाराष्ट्र के अंदर होती है। चाय असम में होती है, ये असम, और यहाँ होती है आपके चाय असम में, चाय आपके असम के अंदर होती है। कॉफ़ी, कॉफ़ी आपके कर्नाटक में होती है, कर्नाटक इधर मैंने लिखा होगा, यहाँ लिख देता हूँ कॉफ़ी। और कॉफ़ी की फसलें अलग-अलग होती है, अरेबिका, अरेबिका, रोबेस्टो, रोबेस्टा और लिबेरिका, रोबेस्टा, अरेबिका, ये भारत के अंदर सर्वाधिक किस्म पाई जाती है, कर्नाटक वाली। अभी हमने पढ़ा कि कहवा की जो फसलें होती है, अरेबिका, लिबेरिका, रोबिस्टा, अरेबिका भारत के अंदर सर्वाधिक होती है। दलहन का लिए अनुसंधान केंद्र आपका दलहन अनुसंधान केंद्र आपका देहरादून के अंदर है, देहरादून उत्तराखंड में पड़ता है, यूके लिख रहा हूं मैं। दलहन की जो फसलें हैं वो सर्वाधिक आपके होती है कानपुर, कानपुर में, कानपुर आपका पड़ता है यूपी के अंदर, ये आपका अनुसंधान केंद्र है। दालों के ऊपर अनुसंधान करते हैं बढ़िया प्रकार से किस्में हो। इसी प्रकार अगर हम बात करें चावल अनुसंधान केंद्र कहाँ है? चावल अनुसंधान केंद्र आपका है कटक, कटक के अंदर, ठीक है। और तंबाकू सबसे ज़्यादा अनुसंधान केंद्र की, तंबाकू अनुसंधान केंद्रों की बात चल रही है, तंबाकू, तंबाकू होता तो आंध्र प्रदेश में, आंध्र प्रदेश में होता है, परंतु अनुसंधान केंद्र आपका है मुंद्रा, राजमुंद्रा, राजमुंद्रा, राजमुंद्रा ये आपके आंध्र प्रदेश के अंदर ही आता है, ये राजमुंद्रा अनुसंधान केंद्र। गन्ना की अगर हम बात करें, गन्ना के ऊपर अनुसंधान केंद्र आपके कहाँ है? गन्ना अनुसंधान केंद्र कोयम्बटूर, कोयम्बटूर पड़ता है आपके तमिलनाडु में, तमिलनाडु अनुसंधान केंद्र है गन्ना का। वहाँ पर अलग-अलग प्रकार के गन्नों का होता रहता है। गन्नों के उत्पादन की अगर बात करें तो महाराष्ट्र के अंदर होता है, सर्वाधिक उत्पादन यूपी के अंदर होता है। काजरी संस्थान, ये बहुत बार पूछा जाता है। काजरी संस्थान, काजरी संस्थान की स्थापना उन्नीस सौ उनसठ में हुई थी और कौन सी जगह? जोधपुर, जोधपुर में काजरी संस्थान की स्थापना हुई थी। अगर हम बात करें केंद्रीय शुष्क बागवानी संस्थान, केंद्रीय शुष्क बागवानी, बागवानी संस्थान की अगर बात करें हम तो ये आपके हो जाएगी शुष्क क्षेत्र में ही होगी और शुष्क क्षेत्र आपका आ गया बीकानेर, ठीक है। आलू संस्थान के अंदर है, आलू के ऊपर भी संस्थान होता है, संस्थान के अंदर आपका शिमला के अंदर है, शिमला के अंदर आलू संस्थान के अंदर आपका शिमला के अंदर है। काजरी की तरह ही आफरी एक और है, आफरी संस्थान है, उसकी स्थापना हुई थी आपके उन्नीस सौ पिचासी के अंदर, आफरी की स्थापना हुई उन्नीस सौ पिचासी में। और ये आफरी आपके जोधपुर में ही है, जगह जोधपुर है इसकी। और मरुधरा जैविक पार्क, मरुधरा जैविक पार्क, मरुधरा जैविक पार्क आपका जोधपुर है, जोधपुर में ये मरुधरा जैविक पार्क है। चावल आपका एक वर्ष में तैयार होता है, चावल आपके एक वर्ष में, एक वर्ष का समय लेता ही है तैयार होने में। और इसके लिए आपको तापमान चाहिए 25 डिग्री, वर्षा आपकी चाहिए सौ सेमी। पूरे भारत के अंदर सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा, क्योंकि औसत जो वर्षा है भारत की, वो आपको पता होगा 125 सेमी है। राजस्थान में चावल चावल उत्पादन उतना नहीं होता है, परंतु बाजरा सबसे ज़्यादा पूरे भारत भर के अंदर राजस्थान में होता है बाजरा। बाजरा के लिए तापमान अधिक चाहिए, वर्षा कम चाहिए। 50 के लगभग आपके बाजरे में तापमान 35 डिग्री से ऊपर तापमान हो 30 प्लस हो और 50 से अधिक सेमी वर्षा हो। सत्तावन पॉइंट समथिंग ज़ीरो एक ये आपका औसत वर्षा है, वर्षा राजस्थान की, इसलिए राजस्थान में बाजरा अधिक होता है। चावल की फसलें किस्में भी तीन है। बोरो है, गर्मी के अंदर होती है, बोरे में वैसे भी गर्मी लगती है तो बोरो गर्मी के अंदर होती है। ओस सर्द में होती है, ठीक है, और अमन ये शीत के अंदर होती है। तमिलनाडु तमिलनाडु ये तीनों फसलें लेता है, ठीक है, बाकी राज्य नहीं ले पाते। इसके साथ गोल्डन राइस और आता है एक, गोल्डन राइस, राइस मान चावल, ये विटामिन ए की कमी होती है वो पूर्ति करता है। ये चावल की किस्म है, चावल की किस्म गोल्डन राइस। खरीफ की फसलों की अगर बात करें तो ये जो इधर से आता है ना दक्षिण पश्चिम, दक्षिण पश्चिम मानसून आता है, इसके ऊपर चाव ये आपकी खरीफ की फसलें निर्भर करती है। बुवाई खरीफ की फसलों का समय आपके जून जुलाई होता है, छठा सातवां महीना, ठीक है, और कटाई इसकी सितंबर अक्टूबर के अंदर होती है और इस प्रकार नौवें दसवें महीने के अंदर इसकी कटाई भी हो जाती है। अब इसी प्रकार अगर रबी की फसलों की बात की जाए तो ये बुआई के समय भी रब या भगवान को याद करते हैं और कटाई के समय भी करते हैं। कटाई के अंदर गर्मी ज़्यादा होती है और बुआई के समय सर्दी अधिक होती है, ठीक है। तो इसमें कुछ फसलें हैं, जैसे इसको अलग-अलग तरीके से याद किया जा सकता है। पहले ये देखो, रब के अंदर दो अक्षर है, ठीक है, तो जैसे दो अक्षर वालों की अगर बात करें तो आपकी गेहूं, जौ, चना, सरसों, मटर, एक बार ये देख लीजिए, ठीक है ना। इधर रबी वाली फसलें याद हो जाएगी तो आपकी खरीफ वाली फसलें आप इतना आसानी से याद कर लोगे, आपको पता नहीं लगेगा। खरीफ है, हम मैं शब्द लिख रहा हूँ खरीफ है, फे से लिखो आप मूंगफली, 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 मूंगफली के साथ में आपका हो गया खरीफ की फसलों की फैस है मूंगफली, मूंगफली के साथ में चावल हो गया, बाजरा, गवार, जूट, मूंग, सोयाबीन, कपास, ये सारी की सारी फसलें गर्म होती है। कैसी होती है? गर्म फसलें होती है। जैसे मूंगफली ज़्यादा खाओगे तो गर्मी हो जाएगी, चावल से भी बाजरा भी गर्म होता है, ग्वार भी गर्म होता है, मूंग भी गर्म, गर्म होता है आपका, और आपके जूट भी गर्म होता है, कपास भी गर्म होता है। इस प्रकार से हम इस प्रकार की फसलों को याद रख सकते हैं। जैसे उड़द है, तो अगर खरीफ की फसलें याद है तो रबी की ऑटोमेटिकली याद हो जाएगी। जायद की फसलें बीज की होती है, जैसे आप बात करें जायद की भी लिख देता हूँ। जायद की फसलों में आपके हो गया तरबूजा, खरबूजा, ककड़ी, ये आपके आ जाएगी जायद की फसलों के अंदर। तो सब्जी भी आती है इसके अंदर, कुछ सब्जियां, फल, फल फ्रूट आ जाते हैं इसके अंदर आ जाते हैं। जो आपके फल सब्जी वाली होती है, फल और सब्जी, इनकी जो सम्मिलित खेती की जाती है उसको बोलते हैं truck farming. Truck farming, truck farming क्या होता है? तो फल और सब्जी उत्पादन करना ट्रक फार्मिंग कहलाता है। और देखिए भूदान ग्राम दान आंदोलन को रक्तहीन क्रांति कहते हैं। रक्तहीन मतलब उसमें रक्त नहीं बहा था, लड़ाई झगड़े नहीं हुए थे, ऐसी क्रांति थी। झूमिंग कृषि के अलग अलग जगह अलग अलग नाम है। जैसे मध्य अमेरिका में मिल्पा बोलते हैं, मिल्पा मध्य अमेरिका का ये आ की मात्रा, इधर आ की मात्रा। वेनेजुएला के अंदर कोनुको, कोनुको वेनेजुएला के अंदर कहते हैं। ब्राजील के अंदर रोका बोलते हैं और मध्य अफ्रीका के अंदर मसोले बोलते हैं। इंडोनेशिया के अंदर लद्दांग बोलते हैं। वियतनाम में इसको रे बोलते हैं। जैसे उत्तरी पूर्वी भारत है, ये उत्तरी और पूर्वी भारत है, यहाँ इसको झुम बोलते हैं। केरल के अंदर इधर कुमारी बोलते हैं इसको। झारखंड के अंदर कुरवा बोलते हैं। छत्तीसगढ़ है, एमपी है, अंडमान निकोबार है, हिम-, इस क्षेत्रों में इसको बोलते हैं आपके देपा। हिमाचल में इसको खिल बोलते हैं। मणिपुर में पायेलू, पायलू बोलते हैं। आंध्र प्रदेश में पांडु बोलते हैं। आंध्र पांडु है ना, पांडु, पांडु अंधा था है ना, तो आंध्र प्रदेश में पांडु।
जैविक कृषि क्या होती है? जिसके अंदर खाद डाली जाती है केवल, ये यूरिया वगैरह और कीटनाशक और ऐसे नहीं डाले जाते हैं। तो देश की बात करें इस प्रकार से, इसके जनक है आपके अल्बर्ट हॉवर्ड रहे हैं, इन्होंने ये कार्यक्रम शुरू किया था। देश आपका है क्यूबा, क्यूबा। और राज्य बात करें तो राज्य आपका है सिक्किम, सिक्किम। और जिले की बात करें तो डूंगरपुर। इस प्रकार हमारा कृषि का टॉपिक कंप्लीट होता है। वीडियो कैसा लगा लाइक शेयर करिएगा। धन्यवाद आपको वीडियो को समय देने के लिए। Thank you very much.